हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओमी टेक्निकल यूट्यूब चैनल के माध्यम से समस्त पेंशनर्स आप सबका हमारे इस नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं कि सरकारी कर्मियों को कब मिलेगी बुढ़ापे की लाठी, यानी कि कब बढ़ेगी उनकी पेंशन, उसमें समस्याएं क्या आ रही हैं, परेशानियां क्या हैं और सहूलियत क्या है, इन बातों पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि खगा संवाददाता के माध्यम से यह न्यूज़ प्रकाशित हुई है। हिंदुस्तान एक आर्टिकल छपा है हिंदुस्तान में, जो सत्रह साल से अपने हक की आवाज़ उठा रहे कर्मचारी कर्मियों को नहीं रास आई नवीन पेंशन, यानी कि कुल मिला के पुराने पेंशन की बात है। मुद्दे की बात में इस खबर को हम जानेंगे और समझेंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट हम वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दें। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऊपर ही लिखा है कि सरकारी कर्मियों को कब मिलेगी बुढ़ापे की लाठी। सत्रह साल से अपने हक की आवाज़ उठा रहे कर्मचारी कर्मियों को नहीं रास आई नवीन पेंशन, यानी कि नई पेंशन उन्हें रास नहीं आ रही, पसंद नहीं आ रही है, तो उन्हें कब मिलेगी बुढ़ापे की लाठी यानी कि पेंशन। खगा संवाददाता केंद्र के बाद यूपी सरकार ने एक अप्रैल 2005 के बाद नियुक्त शिक्षकों, कर्मचारियों एवं अधिकारियों को पुरानी पेंशन खत्म कर दी। अपेक्षित संख्या में कर्मियों व शिक्षकों को नवीन पेंशन राशि नहीं आ रही है। इस पे हम बात करेंगे। साथ ही साथ हम यह भी बात करेंगे कि तीन बाधाएं, तीन समस्याएं क्या हैं और तीन परेशानियां क्या हैं और उनके सहूलियत क्या है। तो चलिए फटाफट हम देख लेते हैं कि तीन भाषाएँ बाधाएं क्या क्या हैं। तो पुरानी पेंशन अब केंद्र राज्य सरकार की प्राथमिकता में नहीं है, नंबर एक बाधा है। नंबर दो बाधा है, पुरानी पेंशन के लिए सरकार ने नहीं की कोई पहल। आगे है ओपीएस यानी कि ओल्ड पेंशन स्कीम के स्थान पर एनपीएस को तरजीह दे रही सरकार। अब इसमें तीन परेशानियां क्या हैं कि एनपीएस में रिटायर्ड के बाद मिलने वाले पेंशन निश्चित नहीं होगी कि आपको पेंशन कितनी मिलेगी। दूसरा नंबर है, पुरानी पेंशन की तरह आखिरी वेतन का कम से कम आधे की गारंटी भी नहीं होगी। इसमें शेयर बाजार पर आधारित पेंशन स्कीम को लेकर संशय की स्थिति बनी रहेगी। ये हो गई तीन तीन बड़ी परेशानियां। अब इसकी सहूलियत क्या है ये हम देख लेते हैं। तो ओपीएस के रिटायर के बाद आखिरी वेतन की आधी धनराशि पेंशन के रूप में मिलेगी। मानसिक तौर पर अफसर, शिक्षक व कर्मचारी होंगे सुदृढ़। बुढ़ापे में परिजनों व बच्चों पर नहीं रहना पड़ेगा आश्रित। हमारे संगठन का जन्म ही पुरानी पेंशन की एकलौती मांग के लिए हुआ है। लाखों शिक्षकों, कर्मियों एवं अफसरों के लिए यह बेहद संवेदनशील मामला है। पुरानी पेंशन की जंग चलती रहेगी, हमें उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। अशोक कुमार सिंह, जिला सह संयोजक अटेवा से इन्होंने अपने बात को रखा है। और आगे हैं विनोद श्रीवास्तव जी की मैं आपको आवाज़ सुनाता हूं, जो जिला संयुक्त अधिकारी मंच से पुरानी पेंशन बहाली समेत कर्मचारियों की हित वाली समस्याओं को संगठन उठाता रहा है। पेंशन बहाली का मुद्दा बेहद संवेदनशील है। यह कर्मचारियों की मांग पूरी नहीं होगी, लड़ाई जारी रहेगी। इस प्रकार की बात किया गया है। आइए संवाददाता के द्वारा E P S ninety five sorry संवाददाता के माध्यम से जो पुरानी पेंशन और नवीन पेंशन है उसके लिए क्या कहा गया है उसे हम देख लेते हैं। केंद्र के बाद यूपी सरकार ने 1 अप्रैल 2005 के बाद नियुक्त शिक्षकों, कर्मचारियों एवं अधिकारियों की पुरानी पेंशन खत्म कर दी है। अपेक्षित संख्या में कर्मियों व शिक्षकों को नवीन पेंशन राशि नहीं आई तो पुरानी पेंशन के लिए संघर्ष छोड़ दिया गया है। पिछले सत्रह साल से अटेवा संगठन ने मोर्चा संभाला और धरना प्रदर्शन के जरिए सरकार तक अपनी आवाज़ पहुंचाई। अब तक इस मुद्दे पर सफलता नहीं मिली है, लेकिन पुरानी पेंशन की जंग लड़ी जा रही है। इस संगठन व कर्मियों के आखिरी सांस तक संघर्ष करने का दम भरा है। अटेवा को उम्मीद है कि पुरानी पेंशन के लिए छिड़ी जंग देखते हुए राजनीतिक दल इस मुद्दे को अपने संकल्प एवं घोषणा पत्र में शारीरिक करेंगे। गेंद अब सियासी मैदान में है। शिक्षकों, कर्मचारियों एवं अधिकारियों की इस पर नज़र है। न तो एनपीएस नहीं ओपीएस। ओल्ड पेंशन के विकल्प के तौर पर दी गई एनपीएस से अब तक तमाम शिक्षक आच्छादित नहीं है। इस स्थिति में कोई भी कई साल की नौकरी के बाद भी इन शिक्षकों व कर्मियों के पास सेवानिवृत्ति के बाद के लिए फंड मौजूद नहीं है। पुरानी पेंशन के लिए संगठनों ने दबाव बनाना शुरू कर हड़ताल एवं कार्य बहिष्कार जैसे कदमों पर विचार किया। उन्हें उम्मीद है कि पुरानी पेंशन जैसे संवेदनशील मामले पर इस बार राजनीतिक पार्टियों का रुख बदल सकता है। 2016 में शिक्षकों की हुई मृत्यु, पुरानी पेंशन के लिए अटेवा समेत दूसरे संगठनों ने दिल्ली एवं लखनऊ में धरना प्रदर्शन आयोजित किए। धरनों में हजारों की तादाद में शिक्षक एवं कर्मचारी पहुंचे। दिसंबर 2016 में प्रदर्शन के दौरान लाठीचार्ज में शिक्षक रामाशीष सिंह बुरी तरह घायल हुए, जिनके बाद उनकी मौत हो गई। इस प्रकार की जो खबर है, यह खबर है पुरानी पेंशन और नवीन पेंशन को लेके आपका क्या राय, क्या विचार है इस खबर के बारे में आप हमें कमेंट कर जरूर बता सकते हैं। दोस्तों, E P S ninety five pensioners, ये खबर मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि पेंशन से संबंधित समस्याएं सामने आ रही हैं और हमारा काम ही है कि हम पेंशन से संबंधित समस्याओं को आप तक पहुंचाते हैं। तो दोस्तों, इसी खबर के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं और मिलता हूं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।